पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुलकादर का सलाम आज 8 अप्रेल है और कुछी घंडों के बाद 9 अप्रेल यानि रजीम चेंज के 2 साल मुकमल होने वाले हैं तो सारी यादें और वो तल्ख लमहाद वो पाकिस्तानियों के जहनों पर एक बार फिर से गर्दिश करेंगे क्योंके सोशल मीडिया के ओपर ये सारा कुछ वापिस रिपीट होने वाला है और इन दो सालों के मुकमल होने पर पाकिस्तान तहरीक इनसाफ ने भी एक अहम ऐलान किया है या चांद रात का सर्प्राइज आप कह लीजिए कि वो एलान किया गया जो अब से कुछ दिर पहले कोर कमेटी में डिसकस हुआ और उसकी मनजूरी दी गई कि तमाम पाकिस्तान पाकिस्तान का परचम धाम कर घरों से बाहर निकलें और पुरहम तरीके से अपना एहतजाज रेकॉर्ड कराएं या डेमांस्ट्रेट जो भी करना है वो करें तो पाकिस्तान की इस हालिया वाकियात की तारीख में तीन तारीखे बहुत आहम हैं एक नौ मई, दूसरा नौ अपरेल और तीसरा नौ फरवरी ये तीनों वाकियात आपस में किस तरह से इंटरलेंग्ड हैं बताने की जरुवत ने सब आपको बता हैं तो अब PTI की तरफ से ये बताया गया कि कल का दिन यानि चंद घंटों बाद इसके अवाले से त्यानिया भी शुरू कर दी और सारे पाकिस्तानियों को तूलो अर्ज में यानि पाकिस्तान भर में निकलना चाहिए और जो ईद के बाद एक निया मोमेंटम देखने में आने वाला है मुम्किना तोर पर PTI की एहतिजाजी तहरीक शुरू होने वाली है तो उसको गेर अप करने के लिए ये बड़ा आ इसको जब अमरान खान ने बطور वजीर आजम आप लोगों को काल री थी एक खिताब के दुराने और कहा था कि पुरम तरीके से लोग कंद्दाब कराइगा और पाकिस्तानियों ने जो इहतिजाज रेक़र्ड कराया जिस तरह से पाकिस्तानि बाहर निकले उसका अंदाजा ऐसी सता पर लेके जो कि किसी भी और पॉलिटिशन के बस की बात नहीं थी या किसी और सियासी जमाद के बस की बात ही नहीं कि वो उसका मुकाबला कर सकते हैं उसके बाद ही ये सारी चीज़ें शुरू हुई तो ये तो क्लियर हो गया था उस टाइम से लेके अब तक के पाकिस्तानियों की मिजॉरिटी जो है वो बिलकुल एक साइड पर खड़ी है एक तरफ खड़ी है एक बयानिये के साथ खड़ी है एक डिसीएन के साथ खड़ी है अब इमरान खान का डिसीएन खैर अब इमरान खान ने recent time बहुत मुश्किल गुजार लिया ये बहुत सारे लोग बाहर आके उनसे मुलाकात करते ये कह देते हैं कि इमरान खान बड़े हशाश बिशाश है बड़े सेहत मंद है और कोई फिकर नहीं है कोई मुश्किल नहीं है डटा हुआ है आपका कप्तान लेकिन हो सकता है मुश्किलात हो जेल जेल ही होती है और हो सकता क्या यकीन होगी लेकिन उनके इन सारी मुश्किलात के पीछे मुझे ऐसा लगता है कि एक चीज जो उनको मोटिवेट करती होगी या उनको उनके लिए तसली का बाइस बनती होगी वो ये के उनके लोग, उनकी कौम उनके साथ खड़ी है और ये क्लियर कट नजर आया सबको तो इमरान खान का हालिया दिनों में जो थोड़ा-थोड़ा सा सख्त मौकफ हमें नजर आ रहा है इन दिनों में पिछले कुछ हरसे में इतना नहीं था अग्रेसिव नहीं था लेकिन ये पिछले एक आध हफते में उनका जो लहजा भी बदला और उनके टॉन भी बदली और अग्रेसिव रवये के साथ जब वो आये हैं तो पार्टी के अंदर कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि शायद ये जो थोड़ी सी नर्मी का एक महौल उनकी पार्टी के लिए था तो कहीं ये ना हो कि उल्टा उनके लिए फिर से परिशानी शुरू हो जाए या फिर से चैलेंजिस शुरू हो जाए तो अब जितना कुछ देख चुकी है पार्टी मेरा नहीं ख्याल कि अब इस से ज़ादा वर्स्ट उनके लिए हो सकता है क्या हो सकता है इस सबसे वर्स्ट तो ट्राय किया जा चुक है तो अब लेकिन फिर भी उनकी पार्टी के कुछ लोग ये समझते हैं कि इमरान खान का और ज्यादा उनके लहजे में थोड़ी सकती इन दिनों देखने में आई है अब कल चांद राध है इमरान खान को ईदी में क्या मिल सकता है या इमरान खान किस चीज की डिमांड कर सकते हैं रहाई की डिमांड उनने बिलकल नहीं की क्योंके वो तो एक प्रॉपर मेरिट की तहत ही हो सकते है जब उनसे पूछा गया तो उनने बुषरा बीबी से मुलाकात की खाहिश का इजयार किया और कहा कि अगर बुश्रा बीबी से मुलाकात हो जाए तो ये उनके लिए सबसे बड़ा ईद का तोफ़ा होगा और जहां तक मुझे मालूम है इसलामबाद हाई कोट ने ये हुकम दे रखा है डियाला जेल की इंतजामिया को कि बुश्रा बीबी की उनसे ईद से पहले मुलाकात कराई जाए अब वो कब मुलाकात होगी मालूम नहीं लेकिन इमरान खान की इदी यही है खैर इदी से याद आया कि अबसे थोड़ी दिर पहले मैंने अपना दूसरा इदी का जो विलॉग है वो अपलोड कर दिया पार टू उसका करना था वो रह गया था तो वो भी मैंने अपलोड कर दिया है आप जाकर देख सकते हैं आई बटन पर भी आ रहा होगा और कॉमें पिन कॉमेंट होगा उसके उपर भी लिंक होगा तो आप जाके वो भी दूसरे चैनल पर देख सकते हैं उसको सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा थैंक्यू अच्छा आप आजए जरा एक और मौमले की तरफ जिसके उपर काफी डिसकस हो रही है दाट इस 9 माई के 20 मुझरमान स्लैश मुझरमान जो भी कह लिए एक के लिए मुझरम है एक के लिए मुझरम है तो इनको रहा कर दिया गया तो रहाई के बाद ऐसा तासुर मिला कि जैसे ये बरी हुए है या बेकसूर थे इसलिए बरी कर दिया गया जबके जो मालूमात सामने आ रही है उसके मताबक इनको एक एक साल की सजा सुनाई जा चुकी थी जिन मेंसे सत्रा मुल्जमान को साड़े दस मा की और तीन मुल्जमान को साड़े नौ मा की सजा सुनाई गई थी जो के मुकमल होने के करीब है अब जादा जादा कितना दो तीन महीने कई वक्त रहता होगा, तो एद से पहले उनकी सजा बाकी जो रहती है वो खत्म कर दी गई, और बताया यह गया है कि आर्मी चीफ के हुकम पर यह सजा में नर्मी की गई और उनको रहा कर दिया गया और वो रहा होके एक दो रोज पहले अपने घरों को पहुंच चुके क्योंकि सुप्रीम कोड ने ये कहा था कि जिन लोगों को रहा किया जा सकता है उनके हवाले से फैसले किये जाएं तो वो फैसले अब मंजरे आम पे आये हैं अटॉनी जरनल ने ये तफसिला तहरीरी तोर पर सुप्रीम कोड को भिजवा दी है कि 20 मुल्ज जो हैं उनका ट्राइल जारी रहेगा कब सजा होगी कब बरियत होगी अभी मालूम नहीं है लेकिन दुआ करते हैं कि उनके लिए भी कोई अच्छी खबर आए और जिस तरह से यहां पे नर्मी बढ़ती गई है बाकियों के लिए भी नर्मी का मुझारा किया जाहिए अब म बताया कि उनके मौलच से मुलाकात से रोक दिया गया यानि इमरान खान का जो मैडिकल चेक अप है वो नहीं होने दिया जा रहा और बुश्रा वीबी का भी मैडिकल चेक अप नहीं होने दिया जा रहा उनके वकील नई पंजोता ने ट्वीट करके बताया कि यह अर्जन न इन्खाबाद के हवाले से था, कि पाकिस्तान तर्रीक इंसाफ ने सैनेट के कल होने वाले इन्खाबादument का बाइकॉट करदिया है। इसलिए बाइकॉट किया कि सेनेट के इंतखाबात एक ऐसे वक्त में होने जा रहे हैं जब खैबर पक्तूनखा से सेनेटर्स सेनेट में आए ही नहीं है। वो क्यों नहीं आये इसलिए क्योंके मखसूस निशिस्तों पर कुछ लोगों का हल्फ नहीं लिया गया तो इलेक्शन कमिशन ने सैनेट के इंटखाबात मुलतवी कर दिया या फिलहाल रोक दिये पी टी आई चुके खैबर पक्तूनखा में अक्तदार में है तो वो ऐसे लोगों से हल्फ नहीं लेना चाहती जो फॉर्म 47 से मुन्तखब हो किया है वो कहते हैं कि फॉर्म 45 के तहट जिन लोगों का मैंडट है उनहीं से हल्फ लिया जाएगा हम ऐसा अपने सूबे की अवाम के साथ नाइंसाफी नहीं करने दे सकते कि जिनको अवाम ने मुन्तखब नहीं किया उनको बुला के हम उनसे हल्फ ले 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 ये खैबर पक्तूनखा हकुमत का इस वक्त बियानिया है जो चल रहा है उसके रद्यमल में इलेक्शन कमिशन ने सैनेट के इंतखबात ही मुलत्वी कर दिये अब सैनेट में खैबर पक्तूनखा से आने वाले नुमाइंदगा नहीं है कोरम पूरा नहीं है हाॉस पूरा नहीं है इसके बावजूद सैनेट के इंतखबात कल होने जा रहे हैं तो आज पीटियाई गई इसलामबाद हाई कोर्ट में के जनाब इनको रोका जाए सैनेट की तारीख के बाद सुनाया जाएगा तो वह तो वैसे ही फैसलिक का कोई फाइदा नहीं रहा जाएगा क्यूंकि एलेक्शन तो कल हो जाना है सैनेट का तो पी टी आई ने बिल आखिर सैनेट के इंतखाबात का बाइकॉड कर दिया यह अलग बात है कि पी टी आई के अंदर आरा थी और कुछ लोगों ने खुल कर इसका इजहार किया कि क्यूं हम बाइकॉड करें हम नहीं बाइकॉड करेंगे हम जाएंगे लेकिन चुके यह पार्टी का एक पॉलिसी डिसीएन है इसलिए सब को इसके उपर इंप्लिमेंट करना होगा अगर कोई इंडिविजियल क सख्त मौकफ की वज़ा से हालिया डिसीएन्ज में सख्त आब्जरवेशन के वज़ा से या क्या कह सकते हैं और फिलहाल तो यही वज़ा नजर आ रही है इनके खिलाफ भी एक रेफरंस जो है वो दायर कर दिया गया और दरखास में मौकफ अपनाया गया है कि इनको इनके ओडे से बरखास किया जाए या इनको काम करने से रोक दिया जाए एक ऐसे वक्त में जब ज़जेज जो है वो अपना एक खत लिख चुके हैं या अपना मौकफ बता चुके हैं ऐसे में ज़जेज के खिलाफ यह रेफरंस का आना कोई भी रेफरंस फाइल कर सकता है ये निया किसी ने किसी हकुमत ने किया है या किसी और जगा से आया है कोई भी शक्स कर सकता है लेकिन किसी का ऐसे रेफरंस दायर करना इसके उपर पी टी आई ने काफी सखत रद्दे मल दिया है और इसको हकुमती कोशिश करार दिया है कि ये जजजिस के उ उपर अशर अंदाज होने की हकुमती कोशिश है। बहराल ये तो बात में डिसाइड होगा। इसी दुरान एक खबर आई खैबर पक्तूनखा के चीफ जेस्टिस के हवाले से उन्होंने आज बात्चीत करते हुए अपने दिल का थोड़ा सा दुख बताया और कहा कि हमने जो असूल के मताबक फैसले किये हैं या अब तक जो फैसले किये हमें एक स्यासी पार्टी के साथ नत्थी कर दिया गया कि जैसे हमने किसी एक स्यासी पार्टी के लिए फैसले गया हैं जबके वो कहते हैं कि हमने आईन कानून और अल्ला को हाजर नाजर जानकर फैसले किये और मेरे से जवाब दहीक कर सकता है तो ये उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट आई बड़ा उनसे कभी मुलाकात नहीं हुई ना कभी उनको बहुत ज़्यादा इस तरह अब्ज़र्व किया लेकिन भले मानस और शरी फाद में लगते है जाते जाते आखरी खबर ये कि पाकिस्तान के पॉलिटिकल एरेना में एक नई सियासी जमाद की एंट्री होने जा रही है और उसके लिए शाहिद खाकान अबासी मुथरिक हुए है और उन्होंने अपने कभाइफ जो है वो इलेक्शन कमिशन में जमा किरा दिये है और उलेक्शन कमिशन से रजू करते हैं और उन्होंने कहा है कि वो एक नई सियासी जमाद बुनाना चाहते है आइंदा आने वाले दिनों में इस हवाले से पेश्रफ्त होगी वो ये समझते हैं कि जब भी अगले इलेक्शन होंगे तो वो और उनकी पार्टी उन्हें इंतखाबाद में भरपूर हिस्सा लेगी दो चार अहम नाम उनके साथ अल्लेडी हैं मिफ्ता इसमाईल हैं मुस्तफा नवाज खोकर हैं और दो-चार लोग भी जैसे चौदरी निसार भी जॉइन कर सकते हैं उनको जो के ऐसे लोग जो किसी और पुलिटिकल पार्टी के प्लाटफॉर्म पे नहीं हैं लेकिन वो अपनी या लाइक माइंडेड लोगों की पार्टी बनाना चाहते हैं तो वो लोग शायद उनके स झाल